तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आज से लगभग 12 दिनों पहले बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई बॉलीवुड फिल्म यानी कि chatrapathi के हिंदी रीमेक के शुरुआती 12 दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, और बात करेंगे कि chatrapathi के हिंदी रीमेक ने अपने शुरुआती 12 दिनों के अंदर बॉक्स ऑफिस पर से जो है टोटल कितने रुपए की कमाई की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही है, हो चुकी है फ्लॉप। तो दोस्तों आपको बता दूं कि chatrapathi का हिंदी रीमेक जो कि साल 2007 में रिलीज हुई तेलुगु ब्लॉकबस्टर फिल्म यानी कि chatrapathi का जो है ऑफिशियल हिंदी रीमेक है। और दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म से जो है तेलुगु एक्टर यानी कि Bellamkonda Sreenivas ने जो है अपना बॉलीवुड के अंदर डेब्यू किया है। और बात करें कि उनका जो है डेब्यू बॉक्स ऑफिस पर से जो है किस तरह का रहा, तो दोस्तों आपको बता दूं कि chatrapathi जिस फिल्म का बजट ही लगभग 60 से 65 करोड़ रुपए का बताया गया है, वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म को जो है बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुआ लगभग 12 दिन का जो है समय है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। और बात करें कि इस फिल्म ने अभी तक जो है बॉक्स ऑफिस पर टोटल कितने रुपए की कमाई की, तो दोस्तों आपको बता दूं कि chatrapathi के हिंदी रीमेक ने अपने शुरुआती 11 दिनों के अंदर जो है बॉक्स ऑफिस पर से जो है टोटल लगभग 3 करोड़ 10 लाख रुपए का जो है ऑल इंडिया नेट कलेक्शन, वहीं तकरीबन जो है 3 करोड़ 60 लाख रुपए का जो है टोटल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन जो है किया है। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने जो है अपने शुरुआती 11 दिनों के अंदर ओवरसीज यानी कि विदेशों में जो है तकरीबन लगभग 20 लाख रुपए की कमाई की है। और इसी के साथ इस फिल्म का जो टोटल वर्ल्ड वाइड यानी कि दुनिया भर से जो टोटल कलेक्शन हो रहा है वो हो रहा है तकरीबन 3 करोड़ 80 लाख रुपए का। वहीं दोस्तों अब अगर बात करें इस फिल्म के 12वें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म अपने 12वें दिन भी जो है बॉक्स ऑफिस पर से जो है काफ़ी ज़्यादा बिलो एवरेज परफॉर्म कर रही है। जहां पर दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म अपने 12वें दिन जो है बॉक्स ऑफिस पर से टोटल लगभग 10 लाख रुपए का जो है total all India net collection कर रही है। और दोस्तों आपको बता दूं कि जहां इस फिल्म का बजट ही लगभग 60 से 65 करोड़ रुपए का बताया गया है और इस फिल्म ने अभी तक शुरुआती 12 दिनों के अंदर जो है बॉक्स ऑफिस पर से लगभग 3 करोड़ 20 लाख रुपए के आसपास की कमाई की है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर से जो है एक फ्लॉप या ये कहें कि एक बड़ी डिजास्टर फिल्म जो है साबित हो चुकी है। हालांकि दोस्तों बताओ कि अगर आपने chatrapathi का हिंदी रीमेक देखा तो आपको जो है यह फिल्म कैसी लगी, हमें जो है अपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।